नमस्कार, कैसे हैं आप सब? हमें उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास है कि आप सब बिल्कुल स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना favourite YouTube channel Pandey ji technical और दोस्तों मैं हूं आपके साथ आपका अपना दोस्त सौरभ ओझा। और ख़ास बात आज के वीडियो में हम आपको सबसे पहले ये बता दें कि आज यूट्यूब की दुनिया में पहली बार हम आपके लिए मैथमेटिक्स का सॉल्व्ड पेपर लेकर के आए हैं पॉलिटेक्निक के फ़र्स्ट सेमेस्टर के सभी स्टूडेंटों के लिए। और इसके साथ ही साथ हम आपको इसमें टेस्ट सीरीज भी देने वाले हैं, जिसमें आपको अपने क्वेश्चंस करने हैं और क्वेश्चंस करने के बाद अपने क्वेश्चंस टेलीग्राम पर पोस्ट करने हैं, जहां से हम देखेंगे कि आपके कितने क्वेश्चंस सही होते हैं और कितने गलत। जिसका सबसे बेहतर परफॉर्मेंस रहेगा उसका नाम हम अपने अगले वीडियो में ज़रूर अनाउंस करेंगे, तो आप भी ट्राई करिएगा। तो आइए सॉल्व करते हैं आज के इस पेपर में। हम आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चंस आते हैं और आपको उन क्वेश्चनों को कैसे सॉल्व करना है। तो देखिए आपके सामने आपकी स्क्रीन पर ये क्वेश्चंस हैं कुछ, जिसमें कि आपको 10 पहला जो पार्ट होगा मैथमेटिक्स का, उसमें कहेगा कि किन्हीं 10 भागों के उत्तर दीजिए, ठीक है। जब आप हमारे टेलीग्राम पर जाएंगे, टेलीग्राम पर अगर आप लिख देते हैं पॉलिटेक्निक क्लासेस सत्तर अस्सी, तब आपको वहां पर इसका पीडीएफ मिल जाएगा और वहीं पे कमेंट का आपको एक ऑप्शन मिलेगा, वहां पर आप इसका सॉल्व करके इसको आप वहां पर अटैच कर कर देंगे। आपको लिखना है पॉलिटेक्निक क्लासेस सत्तर अस्सी। देखिए आपको ये कुछ क्वेश्चंस मिल जाएंगे, ठीक है। इसका हमने आपको वीडियो पहले ही बना करके दे रखा है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इसके सॉल्यूशन की। तो सबसे पहला अगर आप यहाँ पर क्वेश्चन देखेंगे तो सबसे पहला आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। इसमें पार्ट वन में कह रहा है two sine theta is equal to one है, तो आपको थीटा की वैल्यू ज्ञात करनी है। दूसरे क्वेश्चन में कह रहा है f x is equal to one minus x square upon one plus x square है, तो आपको टेन थीटा की वैल्यू ज्ञात करनी है। तो कैसे करेंगे देखते हैं, हम क्वेश्चन इसके सोल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले आपसे कह रहा है कि अगर आपको दिया गया है two sine theta is equal to one, आप तब आपको थीटा की वैल्यू ज्ञात करनी है। तब आप यहाँ से साइन थीटा बराबर लिख क्या सकते हैं वन बाई टू। यहाँ पर टू इसके मल्टीपल में है, यहाँ पर इसके डिवाइड में आ जाएगा, आपका हो जाएगा sine theta is equal to one by two. या साइन कितने की वैल्यू आपका एक बटे दो होती है, साइन तीस अंश की वैल्यू आपका एक बटे दो हो जाती है, तो आपका क्या हो जाएगा साइन थर्टी अंश is equal to sine theta. इधर भी साइन है इधर भी साइन है, झम से झम साइन से साइन कैंसिल, आपका आ गया थीटा इज इक्वल टू तीस अंश। या फिर आप इसको क्या लिख सकते हैं, थर्टी को आप लिख सकते हैं पाई बाई सिक्स, तब आपका मतलब थीटा की वैल्यू क्या आ गई, पाई बाई सिक्स आ गई, और आपका इस तरह से क्वेश्चन हो जाता है सॉल्व। तो इसी तरह से आपका जो पेपर आता है वो बहुत ही नॉर्मल रहता है, और जिसकी तैयारी अगर आपको थोड़ा सा भी डर लगता है तो हम लोग इन दिनों ten day smart study classes के नाम से अपना एक नया ब्रांड खोल रखा है हम लोगों ने Pandey ji Technical के ऐप पर, जिसके अबाउट पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से आपको हमारा एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा और वहीं आपको हेल्पलाइन नंबर मिल जाएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप वहां से कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप हमारे एप्लीकेशन को, हमारे ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके वहां पर आप सौ रुपये पे करके हमारी मेंबरशिप ले सकते हैं। फिर आपका दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा था, f x is equal to one minus x square upon one plus x square है तो एफ टेन थीटा क्या होगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों में बहुत सारे स्टूडेंट्स गलत करके आते हैं या फिर उनको उनको समझ में ये नहीं आता कि अब करना क्या है। तो दोस्तों आपको करना वही है जो क्वेश्चन कह रहा है और जो हमने आपको पढ़ा रखा है। अगर आपने हमारी ten day smart study classes की मेंबरशिप ले रखी है तो वहाँ पर हमने आपको मैथमेटिक्स का एक एक छोटा छोटा पॉइंट आपको बताया है और वहाँ पर हमने मैथ का सिलेबस समाप्त भी कर दिया है। तो जो भी बच्चे अब जुड़ते हैं उनको पूरा का पूरा वीडियो से मिल जाएगा, वो वहाँ से देख सकते हैं और एक एक नोट्स बना करके समझ सकते हैं। तो इसमें आपको एफ एक्स की वैल्यू दे रखी है, आपको एफ टेन थीटा की वैल्यू ज्ञात करनी है। तो जहाँ जहाँ पर आपको एक्स दिखे वहाँ वहाँ पर आपको क्या रख देना है, टेन थीटा रख देना है। अब आपको यहाँ पर इसमें देखिए, आप यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर टेन थीटा स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर भी आपका टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तो जब आप रख देंगे तब आपका आ जाएगा f tan theta is equal to one minus tan square theta upon one plus tan square theta. और दोस्तों हमने पहले से ही पढ़ रखा है और हमें ये पता भी है कि जो होता है आपका one minus tan square theta upon one plus tan square theta. अगर आपको ट्रिग्नोमेट्री आती है तो आप बिल्कुल इसको जानते होंगे ये फार्मूला आपका किस चीज़ का बनता है, ये फार्मूला बनता है कॉस टू थीटा का। ठीक है, कॉस टू थीटा का फार्मूला आपका यही होता है one minus tan square theta upon one plus tan square theta is equal to cos two theta होता है। तो मतलब अगर आपको ये दे दिया जाए और कहा जाए एफ टेन थीटा की वैल्यू, तो एफ टेन थीटा की वैल्यू आपका हो जाएगा कॉस टू थीटा। तो बहुत ही आसान क्वेश्चंस आपसे एग्जाम पेपर में पूछता है, बस आपको अपना कॉन्फिडेंस लेवल हाई रखना है, अपनी तैयारी अपनी तरफ से पूरा रखनी है। और तैयारियों के लिए आपको अगर धमाकेदार तैयारी करनी है तो आप जरूर हमारे एप्लीकेशन से जुड़ जाइए, वहां पर आपको हर एक सब्जेक्ट्स की क्लासें धमाकेदार मिल रही हैं। फिर तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, आपको मान लेते हैं हम दे दिया गया है ए, ए बराबर आपको दे दिया गया है i minus two j plus k, और आपको ये क्या दे दिया गया है, बी बराबर आपको दे दिया गया है four i minus three j minus four k के बीच का आपको क्या निकालना है, कोण निकालना है। तो इन दोनों के बीच का कोण निकालने के लिए सबसे पहले इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं, एक चीज़ ये नोट कर लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम इन दोनों का सदिश जब गुणन निकालेंगे, एक vector A cross vector B करेंगे तो वो कुछ इस प्रकार से करते हैं। बहुत सारे बच्चों को ये नहीं आता होगा, तो मेरे प्यारे दोस्तों जिनको नहीं आता है आप लोग इसके अबाउट थोड़ा सा पढ़ लीजिए। अगर फिर भी अगर आपको स्वयं से पढ़ने से समझ में नहीं आता है तो आप हमारी मेंबरशिप लेकर के हमारे वीडियोज पर जा सकते हैं, आप वहां से समझ सकते हैं इसको। क्या कह रहा है, vector A cross vector B, तब आई जे के ऊपर हम लिखते हैं, इसका आई का गुणांक वन है तो वन, जे का गुणांक माइनस टू है तो माइनस टू, के का गुणांक वन है तो वन कर देंगे, और इसका आई का चार, जे का माइनस थ्री और के का माइनस फोर। जब आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो आपका वेक्टर ए क्रॉस जो वेक्टर बी की वैल्यू है वो आपका आ जाएगा ग्यारह i plus eight j plus five k. अब ठीक है, ये तो मिल गया आपको vector A cross vector B की वैल्यू। और एंगल निकालने के लिए हम मॉड निकालते हैं, तो मॉड जब vector A cross vector B करेंगे तब आपका आ जाएगा रूट के अंदर ग्यारह का स्क्वायर धन एट का स्क्वायर धन फाइव का स्क्वायर। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका हो जाएगा रूट के अंदर एक सौ पंचानबे। तो ये तो आपको मिल गया vector A cross vector B की वैल्यू। अब हमें पता है कि थीटा जो निकलता है वो दो की हेल्प से निकलता है, एक तो आपको vector A cross vector B निकालना होता है और दूसरा मॉड ए और मॉड बी की वैल्यू निकालनी होती है। तो मॉड ए के लिए आपको ए की जो वैल्यू दी गई थी अभी हमने देखा था, उसका हम मॉड निकाल लेंगे तो आपका आ जाएगा one square plus minus two square plus one का स्क्वायर आपका रूट छः हो जाएगा और मॉड के अंदर बी की वैल्यू आपकी हो जाएगी रूट के अंदर इकतालीस। तब आपका जो साइन थीटा, अब यहाँ पर हम साइन थीटा के थ्रू निकालते हैं तो जो आपका साइन थीटा का फार्मूला होता है किसी का एंगल निकालने के लिए वो होता है sine theta is equal to mod के अंदर vector A cross vector B upon vector upon mod के अंदर ए इंटू मॉड के अंदर बी। यही आपका फार्मूला होता है। आपको इसकी भी वैल्यू पता है, ए की भी वैल्यू पता है, बी की भी वैल्यू पता है। फटाफट आपको वैल्यू रख देना है, आपका आ जाएगा साइन थीटा बराबर इतना, या आप यहाँ से थीटा निकालेंगे तो हो जाएगा साइन इनवर्स यहीं पर लग जाएगा और आपका ये आंसर आ जाएगा। ये तो रहा आपका साइन के फॉर्म का फर्स्ट तरीका आपका एंगल निकालने का। जब आपको कोई कंडीशन से कोई ऑप्शन से नहीं दिया जाता है तब आप ऐसा निकाल देते हैं, तब भी हो जाता है। लेकिन उसके बाद जब आपको कोई ऑप्शन दे देता है, मान लीजिए ऑप्शन अगर आपको कॉस थीटा के रूप में दे दिया गया, तब आप वहां पर क्या करेंगे? तब कॉस थीटा का जो फार्मूला होता है एंगल निकालने का, वो होता है cos theta is equal to vector A dot vector B upon mod के अंदर ए इंटू मॉड के अंदर बी। और मॉड ए की वैल्यू हमने निकाल रखी है, मॉड बी की वैल्यू हमने अभी ऊपर निकाल रखा था, ये आया था आपका रूट छः और ये आया था आपका रूट के अंदर इकतालीस। और वेक्टर ए की वैल्यू आपको दे रखा है, वेक्टर बी की वैल्यू आपको दे रखा है, हम रख देंगे दोनों का डॉट मतलब अदिश गुणन कह रहा है अपान इतना, ठीक है। ये आप जब करेंगे तो अदिश गुणन क्या होता है, सदिश गुणन और अदिश गुणन, ये दोनों चीज़ अच्छे से समझ लीजिए, ठीक है। अगर आप बुक से नहीं समझ पाते हैं तो आप मेंबरशिप वाले प्लान पे हमारे चले जाइए, वहाँ से आपको अच्छे से, चूँकि मैथ वहाँ मैं ही पढ़ा रहा हूँ तो आपको अच्छे से मैं पढ़ा करके वहाँ से एक्सप्लेन इसका कर चुका हूँ। आप वीडियोस वहाँ पर देख सकते हैं और वहाँ पर आपको नोट्स भी मिल जाएगा, आप समझ सकते हैं। अब एक बात यहाँ पर और दोस्तों आपको ये बता दें कि हम ये जो आपको दे रहे हैं, जो भी हम आपको इस सोल्यूशन प्रोवाइड करवा रहे हैं, ये आप हमारे Telegram Channel Polytechnic क्लासेस से सत्तर अस्सी पर पा सकते हैं। और इसमें से जो भी क्वेश्चन हम जैसे नहीं सॉल्व कर रहे हैं, हमने केवल दो क्वेश्चन तक ही सॉल्व किया है, तो आपको तीसरा, चौथा, पांचवा इसका सोल्यूशन हमें टेस्ट किट के रूप में वहां पर देना है, ठीक है।
अब ये मत समझिएगा कि ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, एक एक बच्चे की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वहाँ पर जाए, अपना क्वेश्चन इसमें से लेकर के सॉल्व करे। अभी हम आपको क्वेश्चन पेपर फिर से यहाँ पर दिखा रहे हैं, ठीक है, और उसका जो है कमेंट वहाँ पर हमें करके उसका आंसर दे। जैसे ये पार्ट थ्री में आपको कहा गया है, पार्ट थ्री में जो भी ये तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, तीन में से किन्हीं दो क्वेश्चनों को आप करके वहाँ पे हमें कमेंट जरूर करिए। और just same to same question four का भी आप दो क्वेश्चन करके हमें कमेंट करिए और क्वेश्चन नंबर फाइव का भी दो क्वेश्चन सॉल्व करके आप वहां पर हमें कमेंट्स में इसका आंसर जरूर दीजिए और उसका सोल्यूशन हमें जरूर भेजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं, हम इसको देख रहे थे तब आपका हो जाएगा cos theta is equal to हो जाएगा four plus six minus four. चूंकि इसको जब vector A dot vector B निकालेंगे तो आपका आ जाएगा चार धन छः माइनस चार और आपका रूट छः इंटू रूट इकतालीस। जब चार से चार कैंसिल हो जाएगा आपका छः आ जाएगा छः बटे रूट के अंदर छः इंटू इकतालीस। अब यहाँ पर नीचे रूट आपका लगा है, ऊपर आपका रूट नहीं लगा है, तो इससे जब कटेगा तो रूट छः हो जाएगा। Cos theta is equal to आपका आ जाएगा रूट छः बटे रूट इकतालीस, या आप जब थीटा is equal to निकालेंगे तो आपका हो जाएगा कॉस इनवर्स रूट के अंदर छः बटे रूट के अंदर इकतालीस। तो इस तरह से आप ऐसे प्रश्नों को कर सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन आपको कहा गया है क्वेश्चन नंबर पहले का दा में कि एक बटे चार माइनस एक बटे दो धन एक डॉट डॉट आपको ऐसे दे दिया गया है, कह रहा है कि आपको दे दिया गया है एक पद माइनस एक सौ अट्ठाईस, इस श्रेणी का कौन सा पद है, मतलब आपको एन की वैल्यू ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले तो ये हम चेक करते हैं कि ये श्रेणी आपको जो दी गई है, तीन पद जिसमें दिए गए हैं, ये कौन सी श्रेणी है। चूंकि हमारे पास एपी है, जीपी है और एचपी है, तो एपी में हमें पता है कि उसका डी निकालते हैं, डी समान होना चाहिए, और जीपी में आपका आर समान होना चाहिए। तो आप जब इसको निकाल करके चेक करेंगे तब इसका सर्वांतर डी बराबर नहीं आएगा, इसका आपका आर जो है वो बराबर आएगा, मतलब ये श्रेणी कौन सी है आपकी जीपी हो जाएगी। और जीपी का अब हम पूरा का पूरा फार्मूला लगा देंगे, आपको ए का मान एक बटे चार दे देगा। और जब आप आर की वैल्यू निकालेंगे तो T two upon T one कर देंगे तो आपको आर की वैल्यू माइनस टू मिल जाएगी। आपको एन का मान ज्ञात करना है। हमारा सूत्र क्या होता है, किसी भी गुणोत्तर श्रेणी का एनवा पद जो होता है वो होता है ए आर की पावर एन माइनस वन, और आपको टी एन की वैल्यू दे रखा है माइनस एक सौ अट्ठाईस, ए की वैल्यू आपको दे रखा है एक बटे चार और आर की वैल्यू आपको मिली है माइनस दो। अब आपका ये आ जाएगा माइनस दो की पावर आप एन माइनस वन कर देंगे, माइनस एक सौ अट्ठाईस is equal to एक बटे चार, फिर माइनस दो की पावर एन माइनस वन, चार का आप मल्टीप्लाई इधर कर देंगे, आपका आ जाएगा एक सौ माइनस एक सौ अट्ठाईस गुणे चार बराबर माइनस दो की पावर एन माइनस वन, या फिर जब एक सौ अट्ठाईस में आप चार से गुणा करेंगे तब आपका आ जाता है माइनस पाँच सौ बारह और इधर है आपका माइनस दो की पावर एन माइनस वन, या जब आप माइनस पाँच सौ बारह का निकालेंगे दो की पावर तो ये आपका आता है माइनस दो की पावर नौ। माइनस दो की पावर नौ की जो वैल्यू होती है वो आपकी होती है माइनस पाँच सौ बारह। अब आपका दोनों पक्ष में मिल गया माइनस टू की पावर नौ और इधर मिल गया आपका माइनस टू की पावर एन माइनस वन। इधर भी बेस में माइनस टू है, इधर भी बेस में माइनस टू है, कैंसिल हो जाएगा। आपका क्या बच गया, एन बराबर एन माइनस नौ बराबर एन माइनस वन, या आपका ये इधर आ जाएगा, आपका एन बराबर आ जाएगा दस। तो इस तरह से आप और अधिक क्वेश्चन सब पा सकते हैं। अगर आपको और अधिक क्वेश्चन जो कि हमारे द्वारा सॉल्व किए गए हैं, ये आपको देखने हैं, समझने हैं, इसमें क्वेश्चन और हम आपको सॉल्व करवा देते हैं। आपको इसमें कह रहा है पार्ट टू में आपको sine A minus sine B upon sine A plus sine B is equal to कह रहा है A minus B upon A plus B proof करना है, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन है जो कि शायद दो नंबर में आता है। तो आपको इसमें क्या करना है कि आपको इसमें ज्या का फार्मूला लगाना है, ठीक है। हमें पता है कि sine A upon A equal to sine B upon B equal to sine C upon C होता है। हम मान लेते हैं किसके बराबर है, के के बराबर है। तब आपका यहाँ से ए की वैल्यू आ जाएगी साइन ए बाई के और बी की वैल्यू आपकी आ जाएगी साइन बी बाई के और सी की वैल्यू आपकी आ जाएगी साइन सी बाई के। पहले इसके साथ इसको लिया, फिर इसके साथ इसको लिया, फिर इसके साथ इसको लिया, ठीक है। अब आगे क्या हो, अब हमें जहां पर, अब हम इसमें आर एच एस की तरफ चलते हैं, इस पक्ष की तरफ, ठीक है। जहां पर आपको मिल रहा है A minus B upon A plus B, तब आपको ए प्लस ए के प्लेस पर रख देना है साइन ए बाई के, बी के प्लेस पर रख देना है साइन बी बाई के, और सी का आपका कॉन्सेप्ट इसमें यूज ही नहीं होना है, आप यहाँ पर रख देंगे, आपका क्या आ जाएगा, माइनस ए माइनस बी था तो ए के प्लेस पर साइन ए बाई के, बी के प्लेस पर साइन बी बाई के, और आपका sine A by K plus sine B by K. यहाँ पर भी दोनों के नीचे के है और यहाँ पर भी दोनों के नीचे के है, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, आपका आ जाएगा sine A minus sine B upon sine A plus sine B. तो इस तरह से आपका ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही आसानी के साथ सॉल्व हो जाता है। आपको और अधिक इसके पूरे के पूरे सोल्यूशंस देखने हैं, ठीक है। हम आपको धीरे धीरे प्रोवाइड्स करवाते रहेंगे, हालांकि ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। वन प्लस एक धन ग्यारह धन एक सौ ग्यारह धन आपको इसी प्रकार से चार बार एक रहेगा, इन पदों का योगफल ज्ञात करना है। तो इसका सोल्यूशन आपको पूरा का पूरा सोल्यूशन जो है वो आपको हमारे एप्लीकेशन Pandey ji Technical के मेंबरशिप प्लान पे आपको मिल जाएगा, जहां पर आप जा सकते हैं, जहां पर आपको तीन ईयर के मॉडल्स पेपर सॉल्व करवा के प्रोवाइड करवाए जाएंगे हर एक सब्जेक्ट्स के, चाहे वो math, physics, chemistry, C S C D, हर एक सब्जेक्ट के आपको तीन तीन मॉडल पेपर सोल्यूशन के साथ आपको वहां पर मिलेंगे। तो दोस्तों आप इसको देख सकते हैं। अगर आप इसका ये देखना चाहते हैं सोल्यूशन तो आपको टेलीग्राम, हमारे Telegram Channel पर जाना पड़ेगा, पॉलिटेक्निक क्लासेस सत्तर अस्सी, वहां पर आप ये टेस्ट कॉपी देख सकते हैं। और इसमें जो भी क्वेश्चन नहीं सॉल्व किए गए हैं, जो कि हमने आपको बताया है क्वेश्चन नंबर थ्री फोर फाइव, आप उसको सॉल्व करके वहां पर कमेंट का एक आपको ऑप्शन मिलेगा इसी पीडीएफ के नीचे, आप उस पर जरूर अपनी पीडीएफ फाइल अटैच करिए या फिर आप अपनी फोटो उसमें जरूर लगा दीजिए, जो भी क्वेश्चंस आप सॉल्व करते हैं उसकी फोटो खींच करके। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद ही नहीं पूरा विश्वास है कि हमारे द्वारा जो भी आपको सोल्यूशन दिया गया है वो आपको पसंद आया होगा और आप हमारे मेंबरशिप प्लान से जुड़ करके जरूर बेहतरीन क्लासें लेंगे math, physics, chemistry, C S C D की। तो नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं आपका दोस्त सौरभ ओझा लेता हूं आपसे विदा, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।